ब्रेकिंग न्यूज संभल सपा जिलाध्यक्ष सहित 40-50 लोगों के खिलाफ मुकदमा ग्यापन देने के दोरान नाटक बाजी पड़ी महंगी कोतवाल से बद्जुबानी के बाद सपा जिलाध्यक्ष फिरोज खां समेत 40-50 सपाईयों के खिलाफ किया केस दर्ज धारा 188 और 505 के तहट केस संभल कोतवाल अमित कुमार ने कराया केस सदर कोतवाली के स्टीम ऑफिस का मामला अब समझ बादी पार्टी आप देखते हैं कि वाइदा दो थीन साल से यह पीजी कर रहा है मगंदी इन पीकिया है लेकिन अमल कुछ नहीं है शैक्रों लोग प्रदेश में मारे गए दुर्फट नहीं जा रही अब समझ बादी पार्टी अब सब्सकों पे उतरेगी सब्स पार्टी पार्टी तो नहीं होगा तो उनके खिलाव फाइया नहीं होगी तो अब तो जो दोशी होगा जिसके सड़क दुर्गटना में सड़क के घट्टों से हो रही है और किसी का आदमी मरें यह उनकी खिलाव फाइया कराएंगे अच्छा सर अभी देखा आया था कि आपकी सदर कोद्वाली के प्रिवारी जो हैं कोद्वाल साफ सही भी बिढ़न देगी कि क्या था है पुलिस अपनी बेहुजे टांगड़ा जेती है चमकने के लिए उसके लिए यह डखेतों को बलातकारियों को तो जो बीजबी के ने समाजबादी के लोग पड़े तो पुलिस की बंड़ा गड़े चले तरह तो पुलिस यह काम नहीं चल पाए सर यह सपा जिलादच फिरोज खान पर मुकल्म दर्ज हुआ है किन मामलों में दर्ज हुआ है सर यह कल जो है सपा के निवार्तमान जिलादच है इनका सडक और बिजली को लेके कुछ मिंदवों पर सियो से वार्ता का दिवस्त है था वार्ता के लिए जब यह गए सेख़डो समर्थ को एक साथ महां बद्र टाइप नारे लगाते हुए पहुचे थे हैं इसी संदर में इनके खिलबेमा बंजे क्रिट किया गया है ठीक सरका किनके निहान मदर्ज के लेगा है और कितने लोगों खिलाब किया अ कि ये इनके खिलाब है है इसके अलवा इनके अन्मर्थक हैं और 188 और 505 इबद्र श्याव उजां हैं झाल